हेलो एवरीवन, स्वागत आपका एक नई वीडियो के साथ। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं EWS freeship admission 2023-24 कक्षा दो से लेकर नौ तक का एडमिशन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है। तो जो भी अभिभावक अपने बच्चों का एडमिशन कक्षा दो से लेकर नौ तक में करवाना चाहते हैं दिल्ली के प्राइवेट स्कूल में, जो कि EWS freeship के थ्रू होते हैं, उसमें करवाना चाहते हैं, तो ये वीडियो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को एंड तक देखना, इसमें बहुत सारी ऐसी जानकारी दी गई है एकदम डिटेल में, जिसमें आपको डॉक्यूमेंट से लेके सब कुछ और आपको क्या-क्या कारण हो सकते हैं कि आपके बच्चे का एडमिशन का कैंसिल भी हो सकता है, तो ये आपको बहुत ही ध्यान से देखनी है एंड तक ये वीडियो। सबसे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर अपडेट मिलता रहे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो इसका जो ऑनलाइन प्रोसेस है कक्षा दो से लेकर नौ तक का 2023-24 सेशन का EWS freeship admission का, वो स्टार्ट हो रहा है 22 जून 2023 से, 22 तारीख 2023 से इसका ऑनलाइन फॉर्म, फॉर्म फिल करने का स्टार्ट हो रहा है ऑनलाइन। इसके बाद इसके जो एप्लीकेशन है, जो उसका लास्ट डेट है ऑनलाइन फिल करने का, वो है तीन सात दो हज़ार तेईस, मतलब कि तीन जुलाई दो हज़ार तेईस को शाम को पाँच पी एम तक आप फॉर्म भर सकते हैं। और एक चीज़ बता देता हूँ, यदि आप अपने मोबाइल से फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपको चैनल पे वीडियो मिल जाएगी, आप आराम से घर बैठे अपने मोबाइल से भी फॉर्म फिल कर पाएंगे। इसके बाद आती है जो पहला जो कंप्यूटर ड्रा है वो निकलेगा बारह सात दो हज़ार तेईस को, इसका पहला कंप्यूटराइज्ड ड्रॉ निकल जाएगा। अब यहाँ पे मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसको आपको बहुत ही ध्यान में रखना है, उन चीज़ों को कवर करके चलता हूँ। ये एक तो देखिए सात नंबर पॉइंट पे जो, जो भी आपके बच्चे को स्कूल अलॉट हो जाएगा कंप्यूटराइज्ड ड्रॉ में, वो किसी भी कंडीशन में चेंज नहीं हो पाएगा। जो एक बार आपके बच्चे का नाम आ गया जिस स्कूल में, वो चेंज नहीं हो पाएगा। बहुत से पेरेंट्स का ये सवाल रहता है कि उनको अच्छा नहीं लगा स्कूल में, जिसमें चाहते थे उसमें एडमिशन नहीं हुआ, तो आपको ये चीज़ आपको चॉइस भरते टाइम ध्यान रखनी है और आपको वही स्कूल आपको फिल करने हैं जो कि आपको आपके पास हो, जो भी आपके कन्वीनियंट हो उसी हिसाब से। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है ये कि इकतीस सात दो हज़ार तेईस यदि आपके बच्चे का नाम फर्स्ट ड्रॉ में आ जाता है तो आपको इकतीस जुलाई 2023 से पहले पहले को एक बजे से पहले पहले आपको स्कूल में जाके अपने सारे डॉक्यूमेंट्स और जो भी एडमिशन की फॉर्मेलिटी है वो पूरी करनी है, अदरवाइज एडमिशन कैंसिल कर दिया जाएगा। इसके बाद देखिए जो नौ नंबर पॉइंट है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट इन्होंने बता रखी हैं कि क्या क्या रीजन हो सकते हैं जिसके कारण आपके बच्चे का एडमिशन कैंसिल किया जा सकता है। तो non submission of valid date of birth proof of the candidate, बच्चे का यदि डेट ऑफ बर्थ प्रूफ आपके पास वैलिड नहीं होगा तो। इसके बाद non available of residence proof, मतलब यदि रेजिडेंस प्रूफ आप नहीं प्रोड्यूस कर पाएंगे तो। E W S C W C W S N category का प्रूफ आपके पास नहीं होगा तो भी एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। Important point, mismatch of address, आप जो फॉर्म फिल करेंगे उसमें और जो आप डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस करेंगे उनमें आपका एडमिशन को मिसमैच नहीं होना चाहिए, मतलब एडमिशन में जो एड्रेस है वो सेम होना चाहिए। इसके बाद बात आती है Income certificate does not show annual income as more than one lakh rupees. यदि आपकी इनकम सर्टिफिकेट में एक लाख रुपए से कम होनी चाहिए इनकम, यदि ज़्यादा होगी तो भी दिक्कत हो सकती है एडमिशन में। डुप्लीकेट एंट्री फाउंड, यदि आप दो तीन फॉर्म अप्लाई कर देते हैं दो तीन लोकेशन से तो भी आपके बच्चे का एडमिशन कैंसिल कर दिया जाएगा। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको ऑनलाइन फॉर्म भरते टाइम आपको या बाद में आपको प्रोड्यूस करने पड़ेंगे। अभी मैं आपको बता देता हूँ, कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे हैं जो आपके पास होंगे, कुछ में टाइम लग जाता है बनाने के लिए, इसलिए आपको बहुत ही ज़रूरी है ये देखना कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए। एक तो प्रिंट आउट ऑफ एप्लीकेशन, ये जो मैं भी डॉक्यूमेंट्स बता रहा हूँ ये आपको तब प्रोड्यूस करने पड़ेंगे जब आप अपने बच्चे का एडमिशन के लिए जाएंगे डॉक्यूमेंट्स लेके। Print out of application form, two photograph of the candidate, Aadhaar card copy of candidate, self attested copy. एक आधार कार्ड का जो मैंने बताया है ये अभी मैंडेटरी कर दिया है, आधार कार्ड यदि आपने नहीं बनवाया तो बनवा लीजिए। Self attested copy of proof of date of birth, self attested copy of residence proof, valid income certificate होनी चाहिए, any other documents mention in para five C, हम ऊपर इसके बारे में बात करेंगे। SLC certificate, school leaving certificate जो कि आपका बच्चा लास्ट स्कूल में जिसमें पढ़ रहा है वहाँ से मिलेगी। इसके बाद एनी अदर रिलीवेंट डॉक्यूमेंट, इसके अलावा कोई भी और डॉक्यूमेंट होगा वो भी आपको प्रोड्यूस करना पड़ेगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एज क्राइटेरिया क्या रहेगा। तो ये देखिए एज क्राइटेरिया यहाँ पे दे रखा है, कक्षा दो के लिए छः प्लस होनी चाहिए एज, तीन के लिए सात प्लस होनी चाहिए, चार के लिए आठ प्लस होनी चाहिए, पाँच के लिए नौ प्लस होनी चाहिए, छः के लिए दस प्लस होनी चाहिए, सात के लिए ग्यारह प्लस होनी चाहिए, आठ के लिए बारह प्लस और नौ के लिए तेरह प्लस एज होनी चाहिए। इन्हीं एज क्राइटेरिया में फॉलो करना चाहिए आपके बच्चे का जो भी एडमिशन करवाना चाहते हैं तो। इसके बाद एक ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन जो पाँच नंबर में दे रखी है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये इंस्ट्रक्शंस, इनके गो थ्रू आपको होना है। जैसा देखिए इसके ए में बता रखा है कि submission of Aadhaar of the candidate is mandatory. मैंने आपको बताया कि बच्चे का आधार कार्ड अभी कंपलसरी कर दिया गया है तो वो आपको चाहिए। दूसरा ओनली EWS, अभी बहुत से पेरेंट्स का ये जवाब रहता है कि ये फॉर्म EWS के लिए ही निकल रहे हैं या इसमें डीजी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ पे इन्होंने बोल रखा है only EWS section, economy weaker section जो है वही स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए, ठीक है। दूसरा ये if in case if parents want to change correct any information, यदि आपको आपने फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई किया और उसमें कुछ गलत भर दिया, आप अपने फॉर्म को डिलीट करके दोबारा भर सकते हैं, उसमें करेक्शन नहीं होगा, डिलीट करके भरना होगा। आप कोशिश करना कि आप पहली बार में ही एकदम सही से आप अपना फॉर्म फिल करें, और आपको चैनल पे वीडियो भी मिल जाएगी, आप विजिट करके देख लेना। इसके बाद आपको ये जो सी पॉइंट में इन्होंने बोल रखा है कि आपको एड्रेस प्रूफ और आपको EWS प्रूफ में क्या देना है। पर्सन रेजिडेंस इन दिल्ली, मतलब ये इन्होंने बोल दिया है कि दिल्ली का रेजिडेंस होना चाहिए, मतलब रहने वाले दिल्ली के होने चाहिए और उसी का ही दिल्ली में रहने का ही प्रूफ भी होना चाहिए।
इसके बाद जो इनकम है वो less than one lakh rupees होनी चाहिए इनकम सर्टिफिकेट में, और issue by the revenue department of government of and city of Delhi, मतलब इन्होंने बता दिया कि इनसे इश्यू होनी चाहिए इनकम सर्टिफिकेट। बीपीएल आया ration card, food security card holder होने चाहिए, ठीक है। इसके बाद इसके जो नेक्स्ट है ये इन्होंने बता रखा है कि ये आपको जो जो भी चॉइस भरेंगे आप स्कूल्स की, उन्हीं में से ही आपको स्कूल अलॉट किए जाएंगे, तो आपके रेजिडेंस के हिसाब से आपने जो एड्रेस देंगे उसके हिसाब से, ठीक है। तो आपको ये भी अच्छे से ध्यान से आपको जो भी स्कूल भरेंगे चॉइस वो ध्यान से भरने हैं जिसमें भी आपको एडमिशन चाहिए। इसके बाद हम बात कर लेते हैं, एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जो डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन ने एक हेल्पलाइन नंबर जारी कर रखा है, जिसमें कि आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करते टाइम या बाद में जब आप एडमिशन लेने के लिए स्कूल में जाएंगे उसमें कोई भी दिक्कत होती है, कोई भी परेशानी होती है, तो आप इस हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके आप अपनी जो भी क्वेरी है वो पूछ सकते हैं। ये हेल्पलाइन नंबर है double eight double zero three double five one nine two और दूसरा नंबर है nine eight one eight one five four zero six nine. ये आपको सुबह दस बजे से पाँच बजे तक ये नंबर अवेलेबल रहेंगे, मंडे टू फ्राइडे। आप यहाँ पे अपनी क्वेरी कर सकते हैं और आप मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, क्योंकि ये ही एकमात्र चैनल है जिसमें आपके सारे कमेंट्स का जवाब दिया जाता है, आपकी सारी क्वेरी सोल्व की जाती है। धन्यवाद।